दोस्तों केमल के बारे में तो आप सब जानते ही हैं उट अधिक्तर रेगिस्तानों में पाय जाता है इसलिए उट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है कि आप जालते हैं उट कई महिनों तक बीना खाए बीना पानी के जिंदर रह सकता है और हम में से कई लोग ये सुचते ह कि उट पानी को अपने कूबड में श्टोर करके रखता है पर ऐसा बिल्कुल नहीं है आपकी जनकारी के लिए बता दूं कि वो अपने कूबड में फैट यानि की वसा इकठा करके रखता है ना कि पानी जिससे उसको लंबे समय तक उर्जा मिलती है और एक बार में 75-100 लिट और ऐसी ही अमेजिंग फैक्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए और बेल आइकन को प्रेस किजिए